नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है। आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। कटोरे पे कटोरा बेटा बाप से भी गोरा, ये कुछ मुहावरे आप लोगों ने हिंदी में सुने होंगे, ठीक है। अंधों में काना राजा। आज इस वीडियो में आप लोगों को इंग्लिश के कुछ इंपॉर्टेंट इडियम से रूबरू करवाऊंगा जो आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्लस आपकी नॉलेज के लिए बड़ा ज़रूरी है। सबसे पहला स्वीपिंग स्टेटमेंट। स्वीपिंग स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है दोस्तों? थॉटलेस स्टेटमेंट। जब कोई बिना सोचे समझे कोई स्टेटमेंट देता है, कुछ कहता है, उसको कहते हैं स्वीपिंग स्टेटमेंट। थॉटलेस स्टेटमेंट, विचारहीन कथन। Next, enough rope. Enough rope का मतलब क्या होता है? इनफ फ्रीडम, पर्याप्त स्वतंत्रता। फॉर एग्जाम्पल, हमारे घर वाले जब हमें बाहर पढ़ने को भेजते हैं या आज के दौर में माता-पिता अपने बच्चों को इनफ रोप देते हैं, इनफ फ्रीडम देते हैं, पर्याप्त इंडिपेंडेंस देते हैं। अब डिपेंड करता है कि हम बच्चे उन फ्रीडम को सही तरह से इस्तेमाल करते हैं या गलत, गलत तरह से। In order to have enough freedom it is necessary to have too much. अगला है दोस्तों Look Down Upon, किसी को बहुत ज़्यादा हेट करना। Look Down Upon, किसी को बहुत ही ज़्यादा हेट करना। स्क्रीन पर ये जो फोटो है इसमें बच्चा क्या कह रहा है देखिए, यूं घृणा से मत देखिए साहब, ये जिंदगी हमने मांगी नहीं, हमें विरासत में मिली है। ये बच्चा कह रहा है कि हमें इतनी ज़्यादा घृणा से मत देखिए, हम ऐसे हैं नहीं, हमने अपनी ज़िंदगी ऐसी बनाई नहीं है, हमें विरासत में मिली है। तो अगर हमारी गलती नहीं ना, तो don't look down upon. No love lost between, not on good term, जिसके साथ आपके रिश्ते अच्छे नहीं होते हैं, ठीक है, जिसके साथ आपकी कामराडरी अच्छी नहीं होती है, मैत्रीपूर्ण संबंध नहीं होना, जैसे हमारा और चीन का अक्सर बॉर्डर पर होता रहता है, तो हमारे और चीन के बीच में No love lost between है, ठीक है, हमारे बीच मैत्रीपूर्ण संबंध नहीं है। Good Samaritan, Good Samaritan का मतलब क्या होता है दोस्तों? परोपकारी व्यक्ति। और स्क्रीन में इससे बड़ा परोपकारी व्यक्ति तो हिंदुस्तान में आपको कोई मिलेगा ही नहीं, Ratan Tata. Helpful person, good Samaritan, परोपकारी व्यक्ति। Sharp Practice, Sharp Practice का मतलब क्या होता है? डिसऑनेस्ट मीन, गलत तरीके से, भ्रष्ट तरीके से, करप्शन, इसका मतलब होता है Sharp Practice.
An axe to grind. An axe to grind का मतलब क्या होता है? स्वार्थ से भरा उद्देश्य। जब कोई इंसान आपसे रिश्ता रखता है या आपकी बड़ाई करता है या कुछ भी करता है, लेकिन उसके पीछे उसका स्वार्थ होता है, आपसे उसको कुछ चाहिए होता है, उस पर्टिकुलर चीज़ को हम लोग कहते हैं an axe to grind. Screen पर आपको नजर आ रहे हैं मामा शकुनी। मामा शकुनी से बड़ा स्वार्थी इंसान तो आपको इस दुनिया में कोई नहीं मिलेगा। उनके हर उद्देश्य में स्वार्थ था महाभारत के दौरान। उन्होंने दुर्योधन की ज़िंदगी खराब की अपने स्वार्थ के लिए, अपने बदले के लिए। तो ऐसे लोगों से बहुत दूर रहना चाहिए। Next one, helter skelter. Helter skelter का मतलब क्या होता है? अस्त अस्त व्यस्त, ना इधर ना उधर, अस्त व्यस्त, Helter Skelter. स्वामी विवेकानंद कहते थे, जो हमेशा कहे कि मेरे पास समय नहीं है, गौर से सुनिएगा, जो हमेशा हमेशा कहे कि मेरे पास समय नहीं है, असल में वो व्यस्त नहीं है बल्कि अस्त व्यस्त है। असल में वो बिजी नहीं है, वो Helter Skelter है। इसीलिए व्यस्त रहिए, अस्त व्यस्त रहने की जरूरत नहीं है, जिंदगी में कुछ नहीं मिलता है। Next one, a man in the street. A man in the street का मतलब होता है दोस्तों an ordinary person, common man, आम आदमी। A man in the street. Yeoman service. Yeoman service का मतलब होता है अच्छा कार्य करना, समाज कार्य करना, सोशल वर्क करना। ये स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है Yeoman's Service. बहुत सारे लोग सोशल सर्विस करते हैं, Yeoman's Service करते हैं। तो दोस्तों ये थे दस इंपॉर्टेंट idioms इस वीडियो में। उम्मीद है आप लोगों को मेरे तरह मैंने जो एक्सप्लेन किया, मेरे तरह का एक्सप्लेन आप लोगों के समझ में आया होगा। Wish you all a very good luck. Do subscribe Guru Ghantal. Don't forget to share the press the bell icon, do like, subscribe and comment on this video. Thank you so much guys.